नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल KNOWLEDGE TWEETS पर। तो चलिए देखते हैं आज का वीडियो। आज का जो वीडियो है ये आज में, आज के न्यूज़पेपर में ही न्यूज़ आया हुआ था, CDPO रिगार्डिंग न्यूज़ था ये। और ये न्यूज़ इंपॉर्टेंट है और थोड़ा सा और अटेंटिवली इसको जाना चाहिए, क्योंकि यहाँ पे आपको पता चलेगा कि जो कंपटीशन का लेवल होने वाला है ये बहुत ही ज़्यादा टफ होने वाला है। CDPO की जो वैकेंसी आई थी 55 पोस्ट के लिए, उसका जो एग्जामिनेशन होने वाला है वो बहुत ही ज़्यादा टफ होने वाला है। क्यों ऐसा कहा जा रहा है, चलिए देख लेते हैं न्यूज़ में क्या है। ठीक है, तो 55 पोस्ट के लिए वैकेंसी आई थी CDPO की, आ, जो कि लेवल, लेवल 9 का जॉब है। तो बहुत अच्छा जॉब है ये अगर सिलेक्शन हो जाता है तो। लेकिन वहाँ तक पहुँचने से पहले क्या-क्या प्रॉब्लम्स आ सकते हैं ये आप देख सकते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहला तो अभी आपको क्या पता चलेगा, नंबर ऑफ़ एप्लीकेंट्स कितने हैं। जो आप प्रिपरेशन, जो भी स्टूडेंट इस CDPO की प्रिपरेशन कर रहे हैं उनको पता चलेगा कि कितने सारे लोग हैं जो उनके साथ इस पॉइंट ऑफ टाइम में सीरियस होकर प्रिपरेशन करना स्टार्ट कर दिए हैं। तो चलिए देख लेते हैं न्यूज़ क्या है। न्यूज़, CDPO के एक पद के लिए बत्तीस सौ बहत्तर परीक्षार्थी, ठीक है, तो thirty two seventy two, thirty two seventy two seats applicants हैं फॉर वन पोस्ट। ठीक है, न्यूज़ देख लेते हैं क्या है। बिहार के युवाओं में सरकारी नौकरी प्राप्त करने का क्रेज़ बरकरार है। बिहारी युवा सरकारी नौकरी के लिए ज़्यादा मेहनत कर रहे हैं। इसका अंदाज़ा इसी से लगाया जा सकता है कि CDPO के 55 पद के लिए 1,80,000 आवेदन आए हैं। बिहार लोक सेवा आयोग की ओर से आवेदन मांगा गया था। तो बीपीएससी कंडक्ट करवाती है इस, इस एग्जामिनेशन को, CDPO एग्जामिनेशन को। और इसमें क्या है, 55 पोस्ट के लिए वैकेंसी आई थी और जो नंबर ऑफ़ एप्लीकेंट्स है, क्योंकि अब तो क्लोज हो गया है ये, तो नंबर ऑफ़ एप्लीकेंट्स का पता चला है और it's about one lakh and eighty thousand. और उसके बाद क्या लिखा हुआ है, आवेदन करने की प्रक्रिया 1 अप्रैल को समाप्त हो गई। एज I already told कि फर्स्ट लास्ट सॉरी फर्स्ट अप्रैल तक ही इसका लास्ट डेट था सबमिशन का। उसके बाद देखा जाए तो एक पद के लिए बत्तीस सौ बहत्तर परीक्षार्थियों के बीच प्रतिस्पर्धा हो गई। तो कंपटीशन का लेवल आप देख लीजिए, एक पोस्ट और thirty two seventy two student जो हैं वो कम्पीट करते रहेंगे। प्रारंभिक परीक्षा में प्राप्त सॉरी प्रारंभिक परीक्षा में सफलता प्राप्त करने वाले सीट से 10 गुना छात्रों का मुख्य परीक्षा में शामिल किया जाएगा। ठीक है, इसी तरह से प्रोजेक्ट मैनेजर, तो ये दूसरे दूसरे एग्जामिनेशन के बारे में भी है। इसी तरह से प्रोजेक्ट मैनेजर के पद 50 पदों के लिए 29,000 से अधिक आवेदन आए हैं। मतलब एक पद के लिए करीब 580 परीक्षार्थियों के बीच प्रतिस्पर्धा होनी है। इसकी परीक्षा 11 अप्रैल को 4 ज़िलों में होनी है। तो ये तो कल छपा होगा ना, कल के हिसाब से है, आज तो पता चल गया होगा आप सभी को। मतलब जो भी प्रोजेक्ट मैनेजर के लिए एलिजिबल होंगे या दे रहे होंगे तो उनका एग्जामिनेशन अभी पोस्टपोन हो गया। और जुडिशियल वाला भी जो एग्जामिनेशन था वो पोस्टपोन ही हो गया बिकॉज ऑफ कोरोना का जो भी है यहाँ पे लॉकडाउन।
फिर बेरोज़गारी भी अधिक अधिक आवेदन का एक बड़ा कारण है। राज्य में छोटे से छोटे पदों के लिए भी आवेदन हज़ारों, यहाँ तक कि लाखों में आते हैं। यही देश, यही हाल देश स्तर की प्रतियोगिता परीक्षा का भी है। रेलवे की एनटीपीसी परीक्षा में चौंतीस हज़ार सीटों के लिए सवा करोड़ अभ्यर्थियों ने आवेदन दिए हैं। इस परीक्षा में एक पद के लिए थर्टी सेवन, सैंतीस सौ छात्रों के बीच प्रतिस्पर्धा होगी। यही हाल अन्य परीक्षाओं का भी है। तो देखिए यहाँ पे यही बोला जा रहा है। अल्टीमेटली आपको यहाँ से इतना ही आ, समझ में आना चाहिए कि क्वेश्चन का मतलब कंपटीशन का लेवल बहुत हाई होगा। अभी आप देख ही रहे हैं कि B P S C sixty seven का जो रिज़ल्ट आया है उसमें भी कट ऑफ बहुत हाई चली गई, मतलब हंड्रेड एट वाज अनएक्सपेक्टेड। कोई नहीं एक्सपेक्ट कर सकता है कि बीपीएससी जैसे एग्जामिनेशन में हंड्रेड एट कट ऑफ जाएगा। तो यहाँ पे तो यहाँ पे सिक्स नाइन्टी वन सीट्स के लिए जब वन हंड्रेड एट जा रहा था कट ऑफ, तो यहाँ पे फिफ्टी फाइव ही सीट्स है। तो कंपटीशन और भी ज़्यादा, मतलब और भी ज़्यादा आपको ज़्यादा से ज़्यादा मार्क्स स्कोर करने की ज़रूरत होगी। लास्ट टाइम I think जब सीडीपीओ का प्रीलिम्स हुआ था तो मेल कैटेगरी में I think ninety six cut off गया था और नाइन्टी वन लड़कियों के लिए गया था, जनरल गर्ल्स के लिए कट ऑफ गया था। तो उस चीज़ को ध्यान में रखते हुए कोशिश ये करना होगा कि 150 क्वेश्चन में कैसे भी जो है मार्क्स 110 अप्रॉक्सीमेटली मार्क्स आ जाए तो ही आपका सिलेक्शन मतलब एकदम ये होगा कि फ़िक्स हो सका है, मतलब फ़िक्स हो जाएगा, ठीक है। तो उसको करिए। यहाँ भी हमारे चैनल पे भी अब कल से या कल परसों से स्टार्ट हो जाएगा, जो स्टैटिक क्वेश्चन है उसके क्विजेज़ आएंगे, तो वो आप देख सकते हैं और अपना जो भी प्रिपरेशन कर रहे हैं उसको आप चेक कर सकते हैं कि हाँ कितना सही हो रहा है कितना नहीं हो रहा है। और करंट अफेयर्स भी बहुत दिन से रुक गया था, मेरा कुछ खुद का ही काम रहता है जिसकी वजह से इधर उधर इंगेज हो जाना पड़ता है, बट स्टिल अब भी हम कोशिश करेंगे कि सीडीपीओ के लिए थोड़ा सीरियस होके करंट अफेयर्स और स्टैटिक पोर्शन पे ध्यान, मतलब उस चीज़ को फोकस करके कुछ वीडियोस यहाँ पे भी आपको अवेलेबल कराएँ। चलिए यहाँ पे यहीं पे क्लोज करते हैं। Thanks for watching.